पंकज द्रिपाठी की फिल्म और श्री अटल बिहारी वाजपेई जी की बायोपिक में अटाल हून मूवी रिलीज हो चुकी है, जिसके अंदर हमें बेहतरीन पॉलिटिक्स के साथ में कमाल का अभिनय भी देखने को मिला। और ओडियन्स को तो यह फिल्म बहुत ही ज्यादा पसंद आ रही है और क्रिटिक्स भी इस फिल्म को बहुत ही ज्यादा पसंद कर रहे हैं और इसे बहुत ही अच्छी रेटिंग मिल रही है। और ये एक मराठी बुक से इंस्पायर है जिसके अंदर अटल बिहारी वाजपेई जी के जीवन को दर्शाया गया है। में हुआ हो। फिर चाहे वह राम मंदिर का निर्मान हो या फिर इमरजेंसी लगना ही क्यों ना हो। और इसके अंदर हमें 1947 के बाद जितनी भी पॉलिटिक्स भारत के अंदर हुई है वह पूरी की पूरी दिखाई जाती है। किसी को भी छोड़ा नहीं जाता और हर एक कैरेक्टर के उपर फोकस किया जाता है। अब आपके मन में एक सवाल आ रहा होगा कि इस फिल्म के अंदर नेगेटिव पॉइंट भी है और पॉजिटिव पॉइंट भी है तो हमें मेन अटाल हून देखनी चाहिए या फिर नहीं। तो अगर आप अटल बिहारी वाजपेई जी और पंकज त्रिपाठी के बहुत बड़े फैन हो और उनकी कहानी जानना चाहते हो तो आपको मैं अटल हून मूवी जरूर देखनी चाहिए। बाकी अगर आप पॉलिटिक्स से दूर रहते हो और पॉलिटिक्स के अंदर आपको थोड़ा भी इंटरेस्ट नहीं है तो भी आप यह फिल्म देख सकते हो और अगर आप किसी पार्टी को सपोर्ट करते हो और वे बीजेपी है तो भी आप यह फिल्म देख सकते हो पर अगर आप किसी दूसरी पार्टी को सपोर्ट करते हो तो ये आपको फिल्म अच्छी नहीं लगने वाली है वैसे अगर आपने मैं अटल हो मूवी देख ली है तो आपको कैसे लगी कमेंट में जरूर बताएगा